प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हिंदी भाषा के स्वरों को इंग्लिश में कैसे लिखा जाता है। अगर आप इसे सीख गए तो आप हिंदी में प्रयोग होने वाले नामों को आसानी से इंग्लिश में लिख सकते हैं। आज की यह वीडियो बहुत ही कीमती है। इसके हम आपको दो पार्ट बनाएँगे। प्रथम पार्ट में आपको हिंदी भाषा के स्वरों को पढ़ाया जाएगा और उसके बाद आपको हिंदी में प्रयुक्त होने वाली बारह खड़ी को अच्छी तरह से समझाया जाएगा। देखिए, यहाँ पर लिखा है अ, और अ को इंग्लिश में हम ए शब्द से उच्चारण करते हैं। ओ को ए शब्द से उच्चारण करते हैं। ठीक उसी प्रकार आ, आ को हम देखें, आ को हम या तो ए पढ़ेंगे या इसे हम डबल ए पढ़ेंगे। ओ को ए पढ़ा जाता है, आ को ए या डबल ए पढ़ा जाता है। ई को क्या पढ़ेंगे? ई को हमें आई या या ई पढ़ेंगे। ई को हम आई या ई पढ़ेंगे और बड़ी वाली ई को डबल ई पढ़ा जाता है। ओ को, ओ को हम यू पढ़ते हैं और बड़ी वाली ओ को यू या डबल ओ पढ़ा जाता है। ठीक उसी प्रकार री को हम आर आई या आर डबल ई पढ़ा जाता है। ए को हम पढ़ेंगे, ए को ई पढ़ा जाता है, जबकि आई को ए आई पढ़ा जाता है, जबकि ओ को ओ को ओ पढ़ा जाता है, जबकि आउ को ए यू या ओ यू पढ़ा जाता है। अंग को ए एन या ए एम पढ़ा जाता है। अ को हम पढ़ेंगे, अ को हम पढ़ेंगे ए एच। ध्यान दीजिए, जब ओ को ए पढ़ा जा रहा है, ध्यान दीजिए, सिंपल ट्रिक है, ओ प्लस अ क्या होता है? आ। तब अगर ओ को ए पढ़ेंगे प्लस ए, आ को क्या पढ़ा जाएगा? डबल ए। उसी प्रकार जब ई को आई या ई पढ़ा जाता है तो बड़ी वाली ई को अगर एक छोटी वाली ई को ई पढ़ेंगे, बड़ी वाली ई को डबल ई पढ़ेंगे। सिंपल। अगर एक ई छोटी ई है तो केवल ई पढ़ेंगे, बड़ी ई है तो डबल ई लगा दिया जाएगा। एक उसी प्रकार ओ को यू पढ़ेंगे और बड़ी वाली ओ को या तो यू या डबल ओ। ठीक उसी प्रकार री को आर आई या आर डबल ई, ए को ई पढ़ेंगे, अ आई, आई को ए आई पढ़ा जाता है। जब ओ को ओ पढ़ेंगे, आओ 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 को ए यू या ओ यू पढ़ेंगे। अंग, यहाँ पर समझिए, अंग ओ को ए पढ़ा जाता है। इस बिंदी का उच्चारण हम मान लीजिए नौ करते हैं, तब यहाँ पर इसका उच्चारण एन होगा, या इसे हम ए एन भी पढ़ते हैं, ए एम भी पढ़ते हैं। और ये वाला अह, अह है, इसे हम ए ओ का उच्चारण ए ही करेंगे। ये जो विसर्ग है यह ह का उच्चारण कर रहा है तो ए एच पढ़ा जाएगा। सिंपल ट्रिक थी। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.